Hello Friends, मैं आनामिका, मेरे कीचेशन में आप सभी का स्वागत है Friends, आज मैं भडवा कड़ेले की रेश्बी लेकर आई हम कड़ेला नाम सुनके सब के मून चर जाते हैं कि कड़ेला कड़वा होगा लेकिन Friends, इस तरीके से आप बना के देखिये जिसे पसंद नहीं आता होगा वो भी कड़ेला खाना शुरू कर देगा और इसे बनाना कितना आसान है मैं आपको हर एस्टिप बताऊंगी तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप जरू ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कोमेट करना मत भूलिए तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं कड़ेला भड़वा बनाने के लिए हमने 5 कड़ेला ले लिया है मेडियम साइज के इसे हमने धो लिया है अब हम इसको काटना बताएंगे तो हम एक knife की मदद से दोनों side का point काट देंगे और हमें भड़वा करेला बनाना है तो ये जो मुचे नीचे part होते हैं उसे हम चाकू से हलका हलका निकाल लेंगे ज्यादा नहीं छीलना है ऐसे हम हलका हलका part क्यों है उसे निकाल लेंगे कि इसे क्या होता है जब हम तेल में डालते हैं तो स्षराइ कर्णे में ये मीचे तक नहीं जाता यह उटा हूआ पाल department अलगी नहीं हो पाता है इसा— और ज्यादा नहीं चीलना है हमें अब्यक्रित कि सकते हैं मैं एकधा में हुलका हलका चील रहीं हुँ की पया हुआ है तो आप देख सकते हैं, हमने करेले का हलका हलका उपर वाला पार्ट हटाया है, फिर से आपको दिखा दे रही हूं, जो ये उठा उठा पार्ट रहता है, इसको हमने चाकू से हटा लिया है, तो ये चारो तरफ से एकदम इस्टेट हो गया है, अब हम नाइफ की मदद से इध थोड़ा चोड़ देंगे थोड़ा इज़ड और बीच में ऐसे हम कट लगा लेंगे ऐसे हम मर्शाला भढ़ने का जगह बनाएंगे आपको काट के दिखा देती हूं कि उपर वाला हडा लिया नीचे वाला फिर हम इसको चाकू की मदद से ऐसे दहीरे दहीरे निकाल देंगे और इसे हमें वेश्ट नहीं करना है हम इसको भी यूज़ बताएंगे आपको कैसे यूज़ करना है तो हमने दुसरे कड़ेले को भी अच्छे से उपर से पील कर दिया है अब हम इसका कट भी विखा देते हैं तो हम इधर थोड़ा सा छोड़ देंगे और इधर भी बीच में हम ऐसे चाकू से कट लगाएंगे तो ये वाली जो एसपेज है ये अपना भरने का एसपेज है तो इसको हम चम्मच से इसका बीच वाला गुद्दा कैसे निकालेंगे वो भी आपको दिखा दे रहे हैं अब हम एक एसफोन की मदद से इसके बीच का सीद निकाल लेंगे तो इसमें जो हाड वाली सीद होगी वही हम निकालेंगे नहीं तो बाकी तो मसाले के साथ अच्छा ही लगता है तो हम जो हाड वाली सीद है उसे कोसिस करेंगे कि निकाल लें थोड़ा सावधानी से निकाल लिए इसमें बीच में कट नहीं लगना चाहिए तो हमने कड़ले को छाफकर लिया मैं ये दूश्रा वाला कड़ले आपको दिखाती हैं। ऐसे हम भी भब फैला देंगे। इस फून के पिछले हिस्से से सील को निकालने की पूशिस करेंगे। जो हाड़ वाली सीड है उसे हम फील देंगे और जो नडम वाली है उसे हम यूज कर लेंगे, वो मसाले के साथ तेश्टी रगता है, तो हमने दूसरे करेले का भी सीड निकाल लिया, हमने सभी करेले का उपर कचिल कह डालिया, सीड को निकाल लिया, अब हम इसे एक बॉल में लेंगे, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा शा नमक और साथ में हम डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी, और जो हमने ये छीका उतारा है, इसमें भी थोड़ा सा हल्दी, और थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे, फिर हम एक चम्मच की मदब से इसे ऐसे मिक्स कर लेंगे, इससे क्या होगा, करेला अपना पानी छोड़ेगा, और इसमें जो करवा पानी होता है, वो नमक के साथ निकल जाएगा, फिर हम इसे साफ कर से करेंगे, और भी आपको बताएंगे, तो हमने छिलके को मिला लिया, अब हम ये करेले में नमक खल्दी अच्छे से मिला दे रहे हैं, चारो तरफ ये हल्दी नमक का पिश्ट लग जाना चाहिए, अब हम इसे आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे, जब तक हल्दी नमक करेले से करवा पानी निकाल रहा है, तब तक हम गैस के तरफ चलेंगे, और मशाला तैयार करेंगे, गैस पर हमने कड़ा ही लिया है, अब हम इसमें एक बड़ा चमच तेल डाल देंगे, तेल को हम अच्छे से गरम होने देंगे, तेल गरम हो चुका है, अब हम उसमें जीरा, शौफ, राई, क्लाउजी का फोरन डालेंगे, तो इन साड़े फोरन को हम एक सांस में डाल देंगे, और हलका सा चटकने देंगे, जादा नहीं चटकाना है, फोरन चटकने लगा है, अब हम इसमें आधा समच तीजिम जालेंगे, चलाने से फोरन से खुजबू आने लगी है, इसका मतलब फोरन चटकी सुखा है, तो हम दो बड़ा प्यास जिसे हमने छोड़े छोड़े के पेस में काट विया है उसे डाल देंगे और इसे हम 3,7 मिनट तक राउंड तक भूनेंगे प्यास को हमने 4 मिनट तक भूना है हम इसमे दो चमत अधरक लह्तूं का पेष्ट डाल देंगे तो हमने दो चमझ़ दाव लिया और चार मिनट तक प्याज की सांटी से ही भूनेंगे प्याज भी भून जाएगा अगरक लेक्सन भी भून जाएगा हमें डेज का प्लेक मेडियम च्छो लखना है और चलाते हुए भूनना है प्यार लेक्सन को हमने भून लिया है अब हम करते हैं कड़ेले के तरफ जिसमें हमने नमक मिर्ज लगा रखा था तो हम गैस का फेम स्लो कर दे रहे हैं जिसमें की प्यार लेक्सन जड़े नहीं तब तक हम कड़ेले के छिलता दो लेते हैं बॉल में हमने पानी ले लिया है और यहां पे जो हमने छिलके में हल्दी नमक लगाया था तो आपको दिखा दे रही हूँ इससे करेले में से कितना पानी छोड़ा है अब इसे हमें फ्रेज पानी में दो लेना है तो ऐसे हम सभी छिलके को डाल देंगे और हाथ से ऐसे मसलते अब हम इसे जाल लेंगे और मुठी से हम इसे प्रेस करते हुए जितना पानी हो सके निकाल लेंगे और एक प्रेट में इसे हम रख लेंगे फिर एक बार ऐसे हम शिर्केगे शिल्के के खाथ में निकाल लेना है पाने को निकाल के अब चलिए हम गर्ष के तरब चलते हैं तो जो प्याज लेक्षुन हमने भून रखा है उसमें कडे लेके शिल्के को डाल के और इसे भी 4-5 मिनट तक भून लेंगे क्योंकि ये फिलिंग में साम आ जाता है और टेश्ट भी अच्छा लगता है और इसका विटामिन भी अपने पास ही राजाता है खेकना नहीं पड़ता है तो चलिए हम इसे 4-5 मिनट तक प्याज के साथ भून लें प्याज के साथ हमने कडेले के शिल्के को भी भून लिया है अब हम इसमें मसाला आयर करेंगे हम आधा चमच हल्दी पॉडर डालेंगे एक चमच मिर्च पॉडर तो मिर्च पॉडर आपने तीखा के अनुशार डालेंगे जादा तीखा खाते हैं तो मात्रा बढ़ा सकते हैं एक चमच हम धरिया पॉडर डालेंगे तो हम श्वाद के पानी छोड़ने लिए रखे तो थोड़ासा नमक उसमें भी रहता है, तो हम उसी अंदाल से मसाला में ठोड़ा सा नमक एड़ करेंगी और इसे हम अच्छे से सरा लेंगी चलाते हुए हमें एक से दो मिन तक हूनना है मशाला को हमने दो मिनन तक फुण लिया है अब हम इसमें दो बड़ा टिमाटर डाल देंगे जिसे हमने बारी बारे काट रखा है और इसे हम 3-4 मिनत तक यानि हम भी टिमाटर गलने तक पका लेंगे तो टमाटर डालने के बाल हम इसे कभर करके पकाएंगे इससे टमाटर बहुत चल्दी गल जाता है तो हम 2-3 मिन तक कवर कर देंगे बीच बीच में देख भी सकते हैं मसाला जलना नहीं चलिए तो चलिए हम मसाला दिखा देते हैं आपको अब देख सकते हैं अपना प्याज टमाटर यानि कि सारे इंगिलेंस अच्छे से गल चुके हैं और मसाला एकदम अच्छी तरीगे से भून चुका है हमें इसमें बीकुल पानी नहीं रखता है फ्लेम को तेज करकी चलाते हुए इससे शुखा शुखा तयार करना है क्योंकि इस मसाला को मैं करेले में फील करना है मसाला अच्छे से भून चुका है अब हम लास्ट एश टेश भी डालेंगे अंचुल पाॉडर तो यहां पे आप चाहें तो कच्छी केरी हो उसे भी ग्रेट करकी डाल सकते हैं या तो कोई घड में खटा अचार हो उसे भी ड काल दिया एया है अब अन्यदक मशाला ठडना हो रहा है हम पानी डाले चाहिके इस बाल में भड़ के पानी यह और कड़ेले को हम घुमा घुमा के इसके बीच वाले पार्ट को अच्छे से धोलेंगे इससे एक तो एक्स्ट्रा नमक निकल जाता है और कड़ेले का करवापन ही कम हो जाता है तो ऐसे हम अंदर हाथ लगा लगा के शारे कड़ेले को अच्छे से वास करेंगे हमने सभी कड़ेले को अच्छे से धो लिया है अब हम क्या करेंगे एक एक कड़ेला को उठाएंगे और ऐसे मुठी से दबा के इसका एक्ष्टा पानी निकाल देंगे जितना हो सके पानी हमें निकाल देना है और इसे हम एक प्लेट में रखते जाएंगे फिर एक एक कड़ेला उठाएंगे और इसका पानी अच्छे से निकाल के और रखते जाएंगे कड़ेला में बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए करेले को पानी से निकाल लिया है जल्दी बनाना है तो इसे एक तॉलिया से पोच लेंगे और थोड़ा लेड बनाना है तो ऐसे भी यह शुक जाता है करेले को हमने पानी चोड़के प्लेट में शुखा लिया और हमने मशाला को एक बॉल में निकाल लिया है तो चलिए अब हम इसको भड़ना सिखा देते हैं करेले के मुग को ऐसे पहला लेना है और इक चम्मच की मदब से धीरे धीरे इसमें डालना है इसे हम जितना आ सके मशाला उतना भरेंगे एकश्ट्रा मशाला हम चम्मच की मदद से ऐसे निकाल लेंगे तो चब यह हम दुछरा कडेला भी भर लेते हैं ऐसे मुग को फैला लेंगे फिर चम्मच से लेंगे और इसमें फिरे फिक करेंगे चारो तरफ दबाते हुए हमें भड़ना है कोई भी एरिया खाली नहीं रहनी चाहिए और ऐसे हम दबाएंगे एक्स्ट्रा मशाला हम इस्पून की मदद से निकाल लेंगे तो ऐसे ही हम सभी कड़ेले को भड़ लेंगे हमने सभी कड़ेले को अच्छे से भर लिया है अब हम गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने एक फ्राई पैन रख लिया है गैस को आम कर लेंगे पैन गरम होने देंगे और इसमें हम तेल डालेंगे तो यहां पे आप जो तेल खाते हैं उसमें फ्राई की दिये, तेल को अच्छे से फैलाते हुए गड़म होने देना है, अब देख सकते हैं, हमने तेल को फैला लिया, फ्लेम को स्लो कर लिया, अब हम इसमें करेला डालेंगे, अब हम भीरे भीरे एक ही करेले को ऐसे छोड़ देंगे, करेला गरंब हो अब हम इसी कभर करेंगे दो-धुल टीन मिनट पर उलट-उलट के फ्राई करेंगे, यानि कि पंदरे से दीस मिनट में हमें चार पास बार उलटना है और करेले को अच्छे से फ्राई करना है, तो चलिए हम एक बार करेला बेख लेटे हैं, करयला को हम घुरे घुमाेंगे कारएला कर्ड़ा के मैं इसके ठाउब के ठाउब दो करेला दिखा देते हैं करेलको हमें चलाते हुएं 20 मिन दट एक दम स्लो फ्लेम पर फ्लाई किया है करेला अच्छे से फ्लाई हो शुका है आप देख सकते हैं ज्यादा दबाओं में तो तूँच जाएगा एक दम अच्छे से करेला फ्लाई हुआ है कड़ेले के प्लेटिंग कर लिया है तो आपने देख लिया भड़वा कड़ेला हमने कितना इजी तरीके से बनाया है यह देखने में कितना शुन्दर खाने में श्वादिश्ट तो फ्रेंड्स इसे आप जरूर ट्राइ किजिए और अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ल सब्सक्राइब कीजी शेयर कीजी और कमिट करना मत मूली धन्यवाद